जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका SELFSTUDYCLASSES with Sumit Jain YouTube channel और दोस्तों ऐप में। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं। तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो SELFSTUDYCLASSES इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से SELFSTUDYCLASSES आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये SELFSTUDYCLASSES, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको SELFSTUDYCLASSES का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे। अभी तक आपने SELFSTUDYCLASSES का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो SELFSTUDYCLASSES ऐप जरूर डाउनलोड करें। और दोस्तों आप कर रहे हैं hindisahitya की तैयारी और हिंदी व्याकरण की तैयारी, है ना, किसी एग्जाम से संबंधित तैयारी कर रहे हैं जैसे TGT, PGT, Punjab master cadre, UKLT या फिर एचपी टेट, और आपका सब्जेक्ट है दोस्तों hindisahitya या फिर जूनियर टेट की, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है और SELFSTUDYCLASSES में कोर्स लॉन्च किया गया है। कोर्स से आप ज्वाइन हो सकते हैं दोस्तों। अभी जूनियर टेट के लिए मात्र बारह सौ रुपए में कोर्स लॉन्च किया गया है, जिसमें आपका tgt PGT भी कवर होगा, जिसमें आपका दोस्तों अगर आप नेट का एग्जाम दे रहे हैं तो नेट भी आपका कवर हो जाएगा। तो hindisahitya से जितने भी सब्जेक्ट आपके होंगे, जितने भी आप पेपर दे रहे होंगे, सबका इसमें कवर होगा मात्र बारह सौ रुपए में। कोई अलग से कोर्स अलग अलग नहीं लेना है, ठीक है। तो भारत की भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा गया, हर एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, शब्द, व्यंजन, स्वर या फिर वर्ण। भाषा की सबसे छोटी इकाई हमें बताना है, सबसे छोटी इकाई कौन सी है। तो आपको दो सेकंड दिए जाते हैं, आपको चयन करना है, भाषा की सबसे छोटी इकाई बताना है और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा वर्ण या फिर अक्षर, है ना, जिसे ध्वनि भी कहते हैं, वर्ण भी कहते हैं, अक्षर भी कहते हैं। ये भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, ठीक है। वहीं आपसे अगर पूछ लिया जाए कि भाषा के सब, भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई कौन सी है, तो सार्थक इकाई होती है आपकी शब्द। भाषा की सबसे छोटी सार्थक इकाई होती है शब्द, और भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण, ध्वनि या फिर अक्षर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला, हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? हिंदी किस भाषा परिवार की भाषा है? भारोपीय, द्रविड़, ऑस्ट्रिक या फिर चीनी तिब्बत। तो बताइए चीनी तिब्बती किस भाषा परिवार की? आपने देखा होगा भाषा परिवार आपने पढ़े होंगे, सबसे बड़ा भाषा परिवार माना जाता है दोस्तों अपना भारोपीय परिवार, है ना। और जो हिंदी है, ये हिंदी भी भारोपीय परिवार से ही संबंधित होती है, जो कि आंसर आपने बिल्कुल सही लगाया है, ये नंबर आपका बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन यहां पर हम देखेंगे, हिंदी भाषा का जन्म हुआ तो अपभ्रंश से हुआ, लौकिक संस्कृत से हुआ, पाली प्राकृत से या फिर वैदिक संस्कृत से। तो हिंदी भाषा का जन्म किससे हुआ ये आपको बताना है। चार विकल्प है हमारे सामने, यहां बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आपको याद रख लेना है कि हिंदी भाषा का जो विकास हुआ है, जो जन्म हुआ है, वो अपभ्रंश से माना जाता है, ठीक है। अगर आदि जननी की बात करें तो संस्कृत पर हम पहुंचेंगे, लेकिन यहां पर आपका हिंदी भाषा का जन्म हुआ है तो वो अपभ्रंश से हुआ है, यानी कि आपका जो एक नंबर है वो एक नंबर बिल्कुल सही हो जाता है। अपन देखते हैं अपभ्रंश की विभिन्न अवस्थाओं से, जैसे शौरसेनी हिंदी से पश्चिमी हिंदी निकली है ना, और अर्धमागधी से दोस्तों पूर्वी हिंदी निकली। तो ये अपभ्रंश के विभिन्न रूपों से हिंदी की जो है भाषाओं का विकास हुआ, जन्म हुआ माना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए दोस्तों कि भाषा शब्द की उत्पत्ति निम्न में से किस धातु से हुई। ये कई बार क्वेश्चन आया है, भाषा शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है? भाष्य से, भास से, भास या फिर भास से। तो किससे हुई मानी जाती है? प्रश्न क्रमांक आपका 49 है और 49 का उत्तर आपको चयन करना है। भाषा शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है, और आपने बिल्कुल सही चयन किया है। बोले सर भास लगा दो, मैंने लगा दिया। सी नंबर आपका बिल्कुल सही है, भाषा शब्द की उत्पत्ति भास से हुई है और सी आपका बिल्कुल सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर है आपकी, वो बताना है आपको कि कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती। तो हिंदी के अंतर्गत नहीं आती तो कौन सी नहीं आती? कन्नौजी, बांगरू, अवधी या फिर तेलुगु। कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती? तो देखो कन्नौजी तो आती है, है ना, बांगरू भी आती है, बांगरू यानी कि हरियाणवी, हरियाणवी का दूसरा नाम क्या है? बांगरू, और अवधी भी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो कौन सी नहीं आती? बोले सर तेलुगु नहीं आती, तो तेलुगु आपका राइट आंसर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, तेलुगु नहीं आती, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है यहां पर कि हिंदी भाषा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया? मानक हिंदी के रूप में कौन सा रूप स्वीकार किया गया? प्रश्न क्रमांक 51, पूर्वी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, खड़ी हिंदी या फिर दक्षिणी हिंदी। हिंदी भाषा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। 51 का आंसर। और मानक रूप जो हुआ है, जो दोस्तों वर्तमान में जो प्रचलित रूप है हिंदी का, वो प्रचलित रूप भी खड़ी बोली का है और मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया तो वो किया गया खड़ी हिंदी, खड़ी बोली, यानी कि दोस्तों सी आपका बिल्कुल यहां पर सही हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा गया है, तो इसके लिए भी हमें तैयार रहना है कि जो ब्रज भाषा है ये किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? राजभाषा के रूप में, तकनीकी भाषा के रूप में, राष्ट्रभाषा के रूप में या फिर काव्य भाषा के रूप में। किस रूप में ये ब्रज भाषा सबसे अधिक प्रसिद्ध है? और चार विकल्प है, 52 का आंसर आपको बताना है। और यहां पर ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? उत्तर चला जाता है काव्य भाषा के रूप में। किस भाषा के रूप में? काव्य भाषा के रूप में ये प्रसिद्ध है और डी आपका बिल्कुल सही हो जाता है। भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे? किस वर्ग में रखेंगे आप, ये बताना आपको। तो यहां पर ये प्रश्न दिया है कि भारतवर्ष में हिंदी को आप किस वर्ग में रखेंगे। यहां पर आपके चार विकल्प आपको दिए जाते हैं, राजभाषा के रूप में, राष्ट्रभाषा के रूप में, विभाषा या फिर तकनीकी भाषा। तो हिंदी को आप किस रूप में रखेंगे? कंफ्यूजन वाला प्रश्न है। बहुत सारे लोग जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो दोस्तों राष्ट्रभाषा लगाते हैं, राष्ट्रभाषा लगा के आते हैं हंड्रेड परसेंट। लेकिन हिंदी को हम दोस्तों, हमारी हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है, हमारी हिंदी राजभाषा है। क्या है? राजभाषा। और राजभाषा उसे कहते हैं जिसे सरकारी कामकाजों में प्रयोग किया जाता है, और हमारी हिंदी को सरकारी कामकाजों में प्रयोग किया जाता है, इसलिए जो हिंदी है वो राजभाषा है। ठीक है, इसको याद रखेंगे। निम्न में से कौन सी भाषा संस्कृत की अपभ्रंश है? संस्कृत की अपभ्रंश यानी कि दोस्तों आपको पता है अपभ्रंश मतलब होता है बिगड़ा हुआ रूप। तो संस्कृत जब दोस्तों ये बोलचाल की भाषा बन गई और बोलचाल की भाषा से बिगड़ते बिगड़ते आगे चली गई है संस्कृत। अपन देखते हैं कि तत्सम और तद्भव ये शब्द कैसे आए। ये संस्कृत से बिगड़ते बिगड़ते दोस्तों इनका तद्भव रूप आया, तो वही जो है अपभ्रंश कहलाती है, जो भाषा बिगड़ती हुई चली जाती है। ठीक है, तो संस्कृत की अपभ्रंश कौन सी कहलाएगी? तो संस्कृत के बाद होता है पाली का जन्म। किसका होता है? पाली का जन्म होता है। संस्कृत की अपभ्रंश पाली, पाली की अपभ्रंश प्राकृत, प्राकृत की अपभ्रंश अपभ्रंश और अपभ्रंश की अपभ्रंश अवहट्ट, है ना। तो इस प्रकार से दोस्तों तो पाली आपका बिल्कुल सही होगा। संस्कृत की अपभ्रंश कहलाती है कौन सी? पाली, यानी कि डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, भारत में हिंदी को संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया? हिंदी को तो धारा 343, धारा 343 दो, धारा 343 एक या फिर दोस्तों 334 एक। तो यहां पर बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है दोस्तों। आपको पता है कि भारत में हिंदी को संविधान की धारा के अंतर्गत, किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया गया? तो वो किया गया धारा 343 एक के तहत। धारा 343 एक के तहत राजभाषा घोषित किया गया और अनुच्छेद 343 से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक का एक प्रावधान है, भाषा संबंधी संविधान में प्रावधान किए गए हैं, ये भी हमें याद रखना। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये क्वेश्चन कई बार आया है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा, संपूर्णानंद, आचार्य नरेंद्र देव या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो बताइए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे, ये आपसे पूछा गया और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनेकों एग्जामों में ये पूछे जाते हैं और उत्तर हो जाता है आचार्य नरेंद्र देव। ठीक है, आचार्य नरेंद्र देव आपका सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अध्यक्ष कौन थे? आचार्य नरेंद्र देव थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के। हिंदी की आदि जननी है तो कौन सी है? आदि जननी पूछा गया अब यहाँ पर। तो अपन ने देखा था कि हिंदी का जन्म अपभ्रंश से हुआ, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदी की आदि जननी कौन सी है तो आदि जननी में आपने बिल्कुल सही आंसर लगाया है, उत्तर है संस्कृत। कौन सी है? संस्कृत, और ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कई बार कंफ्यूजन हुए हैं दोस्तों, तो यहाँ पर टकसाली भाषा किसे कहते हैं ये आपसे पूछा गया। संस्कृतनिष्ठ भाषा को, ग्रामीण भाषा को, परिनिष्ठित भाषा को या फिर कृत्रिम भाषा को। तो टकसाली भाषा किसे कहते हैं ये क्वेश्चन पूछा जाता है और इस क्वेश्चन के लिए हमें तैयार रहना है, है ना। ये कंफ्यूज नहीं होना आपको, क्योंकि टकसाली भाषा संस्कृतनिष्ठ को नहीं परिनिष्ठित को कहा जाता है। किसे? परिनिष्ठित भाषा को टकसाली भाषा कहा जाता है और उत्तर आपका सी नंबर बिल्कुल सही है, परिनिष्ठित भाषा को टकसाली भाषा। ठीक है, तो सी बिल्कुल सही है। ग्वालियर की बोली बताना है, ग्वालियर की बोली कौन सी है दोस्तों? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, ग्वालियर, ग्वालियर की बोली है ना। ये ग्वालियर मध्य प्रदेश का एक जिला है और इसकी बोली कौन सी है? बुंदेली, ब्रजभाषा, खड़ी बोली या फिर कन्नौजी। तो ग्वालियर की बोली पूछी गई और बोली सर है यहाँ पर कौन सी? बुंदेली, और बुंदेली पश्चिमी हिंदी से संबंधित है। पश्चिमी हिंदी की अपन भाषा पढ़ते हैं दोस्तों, कानों के खड़ी बुंदेली ब्रजभान हरि के पास। तो ये बुंदेली पश्चिमी हिंदी की मानी जाती है, यानी कि दोस्तों आपका ए नंबर है और ग्वालियर की भाषा भी क्या है? बुंदेली। अगला क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में भाषा की प्रमुख प्रकृति कौन सी है? भाषा की प्रमुख प्रकृति बताना है, सरलता से क्लिष्टता की ओर, जटिलता से सरलता की ओर, भावों से विचारों की ओर या विचारों से भावों की ओर। भाषा की प्रमुख प्रकृति कौन सी है ये आपको बताना है। तो प्रमुख प्रकृति बताना है तो यहां पर आपको पता है, बताइए, कुछ लोग तो बता देते सरलता से क्लिष्टता की ओर, है ना। हंड्रेड परसेंट एक कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि यहां पर बहुत सारे लोग सरलता से क्लिष्टता की ओर ही लगाते हैं, लेकिन आपने कभी अनुभव किया? ऐसे अनुभव कर लो सीधे सीधे, बोले सर जब हम भाषा सीखते हैं, जैसे आप, आप हिंदी जानते हो, आपसे कहें कि अंग्रेजी सीखना है तो सबसे पहले अंग्रेजी आपको सरल लगती कि कठिन? बोले सर कठिन लगती है। फिर जैसे ही आप सीखते जाते हो तो क्या हो जाती है, सरल होती जाती है, है ना। तो अपन क्या करते, भाषा को अगर सीखते हैं तो सबसे पहले जटिलता से सरलता की ओर। जैसे ही भाषा हम शुरू में सीखते हैं हमें जटिल लगती है, कठिन लगती है, फिर हम जैसे ही सीखते जाते तो हमें सरल लगने लगती है। तो हम सरलता से क्लिष्टता की ओर नहीं, हम जटिलता से सरलता की ओर बढ़ते हैं। ये भाषा की प्रमुख प्रकृति होती है, ये आपको याद रख लेना, जटिलता से सरलता की ओर, ठीक है। हिंदी किस भाषा का शब्द है? हिंदी बताना है ये किस भाषा का शब्द है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा गया, फटाक से सभी लोग बताएंगे। यहां पर आपके चार विकल्प दिए जाएंगे, आपको यहां पर सीधा सीधा उत्तर है कि हिंदी फारसी भाषा का शब्द है। किसका है? हिंदी फारसी भाषा का शब्द है, और इसको भी आपको याद रख लेना, फारसी, यानी ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए दिया जा रहा है यहां पर कि वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या कितनी है? चौदह, पंद्रह, अठारह या फिर बाईस, कितनी मानी जाती है? वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या बतानी है और भाषाओं की जो संख्या है वो संख्या कितनी है, तो आपका उत्तर हो जाता है यहां पर बाईस। कितनी है? बाईस। वर्तमान में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की जो संख्या है वो संख्या है दोस्तों कितनी? बाईस, और राइट आंसर हो जाता है विकल्प नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, पैसाची से कौन सी भाषा विकसित हुई है? मराठी, गुजराती, पंजाबी या फिर राजस्थानी? पैसाची से बताना है, और पैसाची से मैंने कई बार आपको बताया है कि अगर लहंगा चाहिए, पंजाबी लहंगा चाहिए तो क्या करोगे? बोले सर पंजाबी लहंगा लेने के लिए पैसा चाहिए, पैसा चाहिए ना, तो पैसा ची, पैसा चाहिए, काई के लिए चाहिए पैसा? पंजाबी लहंगा लेने के लिए। तो पंजाबी और लहंगा, लहंगा जो है ये दोनों का विकास दोस्तों पैसाची से हुआ है, ठीक है। तो यहां पर तो आपका सी नंबर बिल्कुल सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, ब्रज भाषा कहां बोली जाती है? ब्रज भाषा कहां बोली जाती है? इलाहाबाद में, ओरछा एवं झांसी, मथुरा वृंदावन या फिर बनारस में। ब्रजभाषा कहां बोली जाती है? ब्रजभाषा के बारे में आपको पता है कि पश्चिमी हिंदी की दोस्तों एक बोली मानी जाती है, पश्चिमी हिंदी की, है ना। और ये बताना है कि ये कहां बोली जाती है चार विकल्प में से, तो ब्रजभाषा जो बोली जाती है वो मथुरा वृंदावन में। कहां बोली जाती है? मथुरा वृंदावन, यानी कि उत्तर आपका सी की तरफ चला जाता है, सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई है वैदिक संस्कृत से, लौकिक संस्कृत, शौरसेनी अपभ्रंश या फिर प्राकृत से। हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई है तो किससे हुई है? हिंदी भाषा की उत्पत्ति आपको बताना है। कई बार हमने पढ़ा है कि सर गुजराती, राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, इनका जो, इनकी जो उत्पत्ति हुई है वो शौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी भाषा की उत्पत्ति, यानी कि विकल्प नंबर जो सी है वो आपका बिल्कुल सही हो जाता है, सी नंबर सही हो जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? कौन सी भाषा शामिल नहीं है आठवीं अनुसूची में? बोडो, मैथिली, डोंगरी या फिर भोजपुरी। प्रश्न क्रमांक 66, संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है, इसका उत्तर आपको बताना है। और यहां पर आपका बिल्कुल आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है तो वो नहीं है कौन सी? भोजपुरी। बोडो तो है, मैथिली भी है, डोंगरी भी है, भोजपुरी नहीं है। भोजपुरी बिहारी हिंदी की है। बिहारी हिंदी की दोस्तों आपको पता है, बिहारी हिंदी की मैथिली भी है, भोजपुरी भी है और मगही भी है। तो बिहारी हिंदी की एक मैथिली भाषा, ऐसा भी क्वेश्चन आएगा कि बिहारी हिंदी की वो कौन सी भाषा है दोस्तों जिसे आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया, तो वो भाषा है मैथिली। ठीक है, डिंगल भाषा का संबंध किस साहित्य से है? डिंगल भाषा का संबंध बताना किस साहित्य से है? हरियाणवी साहित्य से, राजस्थानी साहित्य से, अवधी साहित्य से या फिर मैथिली साहित्य से? डिंगल भाषा का संबंध आपको बताना है। और दोस्तों आपको पता है डिंगल और पिंगल आदि काल में इन दो शैलियों का प्रयोग किया गया, इनको भाषा भी वहां माना जाता है डिंगल और पिंगल, है ना। और यहां पर राजस्थानी साहित्य से इनका संबंध माना जाता है किसका? डिंगल, डिंगल का। ठीक है, तो बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। बोली का लघुत्तम रूप क्या है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है, तो आपको तैयार रहना है बोली का लघुत्तम रूप बताने के लिए। और आपका यहां पर लघुत्तम रूप आपसे पूछा गया तो उत्तर आपका हो गया क्या? वर्ण। लघुत्तम रूप क्या है? वर्ण, या फिर सबसे छोटी इकाई क्या है? तो वर्ण, अक्षर या फिर ध्वनि। अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि भाषा की अभिव्यक्ति के कौन कौन से रूप हैं? मौखिक, लिखित, मौखिक और लिखित, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बोले सर हम मौखिक भी भाषा की अभिव्यक्ति करते हैं, लिखित रूप में भी करते हैं, है ना। तो भाषा की अभिव्यक्ति के जो रूप पूछे गए तो रूप में मौखिक और लिखित दोनों आ जाएगा और सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहां पर आपको बताना है दोस्तों कि उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति कहलाती है तो क्या कहलाती है? उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की अभिव्यक्ति क्या कहलाती है, इसका आंसर आपको बताना है। तो उच्चरित ध्वनि संकेतों की सहायता से भाव या विचार की जो अभिव्यक्ति कहलाती है वो कहलाती है क्या? भाषा। क्या कहलाती है? भाषा। और ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ए नंबर राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, भाषा और लिपि है तो भाषा और लिपि क्या है बताइए? भाषा और लिपि क्या एक दूसरे के विरोधी हैं, एक दूसरे की पूरक हैं, एक दूसरे की प्रतिद्वंदी हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं? भाषा और लिपि एक दूसरे की क्या मानी जाती हैं? तो यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जो आपने बताया कि सर भाषा और जो लिपि है ये एक दूसरे की पूरक मानी जाती हैं, यानी कि उत्तर बी की तरफ चला जाता है। बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत संघ की राजभाषा है तो कौन सी है? भारत संघ की राजभाषा आपको यहां पर चयन करना है। तो भारत संघ की राजभाषा इस प्रकार से अगर क्वेश्चन आए तो यहां पर आपको दोस्तों ए और बी दोनों लगाना है, क्योंकि जब भारत संघ की राजभाषा हिंदी भी है और अंग्रेजी भी है, है ना। तो आपका सी नंबर यहां पर सही हो जाता है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों मानी जाती है, ठीक है। भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है? प्रथम देश भाषा बताना है प्रश्न क्रमांक 73 में, भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है? यहां पर हम देख लेते हैं कौन कौन से विकल्प हैं, इन विकल्पों को हम देख लेते हैं दोस्तों। ये विकल्प आपके सामने आए हैं कि प्रथम देश भाषा कौन सी मानी जाती है भारत की, और प्रथम जो मानी जाती है दोस्तों वो मानी जाती है पाली। ये याद रख लेना, ये कई बार क्वेश्चन आया है कि भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है, तो भारत की प्रथम देश भाषा कौन सी है? पाली, ठीक है। भाषा विज्ञान की दृष्टि से हिंदी किस प्रकार की भाषा है? ये क्वेश्चन तो कई बार आया है और बहुत सारे लोग इसको कठ-, गलत भी कर देते हैं, है ना। तो यहां पर याद रख लेना, भाषा विज्ञान की दृष्टि से हिंदी किस प्रकार की भाषा है, तो आपका राइट आंसर हो जाता है दोस्तों, भाषा विज्ञान की दृष्टि से हिंदी किस प्रकार की भाषा है, तो वो भाषा है वियोगात्मक। कैसी मानी जाती है? वियोगात्मक भाषा मानी जाती है। और ए नंबर आपने बिल्कुल सही आंसर बताया, ए नंबर राइट आंसर है। और जिन भी साथियों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो ऐप डाउनलोड जरूर कर लें। आपको सेल्फ प्ले स्टोर में सर्च करना है SELFSTUDYCLASSES और दोस्तों ज्वाइन हो जाना है, है ना। यहां पर अगर आप हिंदी साहित्य की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए कोर्स लॉन्च किया गया है और एक कोर्स दोस्तों आपको मात्र बारह सौ रुपए में उपलब्ध करवाया जाएगा, जहां पर ट्रिकी वीडियो भी होंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी होंगे और बहुत सारी चीजें होंगी। कन्नौजी बोली किस जनपद में बोली जाती है? मेरठ में, देहरादून, हरदोई या फिर मथुरा में। कन्नौजी बोली किस जनपद में बोली जाती है, इसका उत्तर आपको बताना है। और एक कन्नौजी बोली से आपको याद आ गया हो गया कि सर एक कन्नौजी जो है ये पश्चिमी हिंदी की बोली मानी जाती है कन्नौजी, ठीक है। तो ये कन्नौजी बोली ये बताना है किस जनपद में बोली जाती है, तो ये बोली जाती है दोस्तों हरदोई। कौन से जनपद में? हरदोई जनपद में बोली जाती है और सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों अपना जो हिंदी भाषा का चैप्टर था जिसको हमने सबसे पहले वाले पार्ट में विस्तृत भी उसका अध्ययन किया, फिर एक दो तीन पार्ट के माध्यम से इसको भी पढ़ा। अब दोस्तों ऐसे कौन से साथी हैं जिन्होंने अभी तक self study, SELFSTUDYCLASSES जो ऐप है उसको डाउनलोड नहीं किया, वो सभी साथी SELFSTUDYCLASSES ऐप डाउनलोड जरूर कर लें ताकि दोस्तों आप वहां पर अध्ययन कर सकें, है ना। और जिनको भी एडमिशन लेना है वो एडमिशन ले सकते हैं और नीचे जो नंबर चल रहा है उस नंबर के माध्यम से दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से, ट्रिकी तरीके से, विस्तृत तरीके से अच्छी बना सकते हैं। आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद। बहुत सारे स्टूडेंट को ऐप डाउनलोड नहीं करते बन रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं, तो मैं आज उनको बता दूं कि ये जो SELFSTUDYCLASSES इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है, है ना। तो इस प्रकार से SELFSTUDYCLASSES आपको सर्च करना है और ऐसे आइकन में आपको ऐप मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों हम देखें कि प्ले स्टोर में आपको इस प्रकार से दिखेगा ये SELFSTUDYCLASSES, ठीक है। ये प्ले स्टोर में आपको SELFSTUDYCLASSES का ऐप दिखने वाला है, ठीक है। ये इमेज उसमें डली है, ये आइकन, ये लोगो उसमें डला है, ठीक है। अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है, यहां से आप इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। अब इंस्टॉल करेंगे तो वहां पर आपको नंबर मांगेगा, जीमेल नंबर मांगेगा, तो आपको ओटीपी आएगा, तो आप रजिस्टर करके आगे बढ़ेंगे।